उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से देखने को मिला जंगल राज। एक और माननीय मुख्यमंत्री योगी जी का सख्त आदेश, मुफियाओं पर तुरंत कार्रवाई कराई जाए। तो फिर बिजनौर प्रशासन को या तो माननीय का डर नहीं लगता है। बिजनौर के नजीबाबाद में बाबा का बुलडोजर फेल है। मुफियाई कपिल सर्राफ ने फिर कर दिया कांड। मामला है मंडावली थाने के जटपुरा गांव का। मुहर्रम वाले दिन को जहां पुलिस प्रशासन मुहर्रम के जुलूस की तैयारी में लगा था, वहीं कपिल सर्राफ ने जटपुरा गांव के मोहम्मद इस्लाम व उसके परिवार को अपने बेटे हर्षित अग्रवाल व कुछ भाड़े के गुंडे ले जाकर मारपीट की गई। पीड़ित का छोटा भाई मंडावली थाने गया तो उसके थाने में ये जो बोल कर बैठा लिया कि तुम कपिल बाबूजी को मारकर आए हो, जबकि पीड़ित के घर के ही दो लोग बेहोश रोड पर पड़े रहे। पुलिस ने भी अपना काम अच्छे से निभाया। कपिल सर्राफ के बुलाने पर आए और बेहोश पड़े पीड़ित के परिवार को एम्बुलेंस में हॉस्पिटल भेजने की बजाय थाने ले गए, जहां पीड़ित की पत्नी व पिता को काफी देर बैठा कर रखा। इस्लाम व उसके भाई मोबीन को चालान कर जेल भेज दिया गया। फिर पीड़ित की पत्नी व बुजुर्ग पिता को समीपुर में मेडिकल कराकर बिजनौर इलाज कराने के नाम पर ले जाकर बिजनौर सरकारी हॉस्पिटल में छोड़कर पुलिस वापस आ गई। इधर चैनल ने जब मामले की जानकारी निकाली तो पता चला कुछ जमीनी विवाद था, जिसका सिविल कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। अब देखना यह है कि कोर्ट का फैसला कैसे किसी की जमीन पर कब्जा किया जा रहा है। फंबल। बिजनौर इलाज कराने के नाम पर ले जाकर बिजनौर सरकारी हॉस्पिटल में छोड़कर पुलिस वापस आ गई। इधर चैनल ने जब मामले की जानकारी निकाली तो पता चला कुछ जमीनी विवाद था, जिसका सिविल कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। अब देखना यह है कि कोर्ट का फैसले के पहले किसी की जमीन पर कब्जा किया जा रहा है। वजह साफ है, मुफियाई कपिल सर्राफ को ना तो प्रशासन का डर है ना कोर्ट का। मंडावली थाने को फोन करके मामले की जानकारी लेनी चाहिए तो पता चला जमीन कपिल सर्राफ के परिवार में किसी के नाम पर है, जबकि पीड़ित कहता है हमने जरूरत पर जमीन गिरवी रखकर एक लाख रुपए का ब्याज पर लिए थे, बैनामा कभी नहीं किया गया। पीड़ित परिवार बहुत डरा हुआ है और इस घटना के बाद पुलिस व भूमाफियाओं के डर से इधर उधर घूमकर लोगों से मदद की गुहार लगा रहा है। यहाँ कपिल सर्राफ व उसके बेटे हर्षित ने मारा भी पीड़ित के परिवार को, जेल भी पीड़ित किया और अब दोबारा भी मुकदमा पीड़ित कर ऊपर लिखा गया है। वंदे भारत से मोहम्मद अरशद की रिपोर्ट।